तो हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अनम जेन आप सबका फ्रेंड नेक और नई वीडियो के साथ इस वीडियो में हम कवर करने आले अपने हाई बेटे चैप्टर और वह भी पांचो चैप्टर एक ही मन छोट में वन वीडियो में खबर कर देंगे और यह जो सेकेंड चैप्टर है इक्टिवटी और नौन एक्टिवटी अप्टिवटी वो जाती है जिस्से हमें मौनेट्री टार्म में कोई पर ठीचों हमें सक्ष्टाइब इसको तो होता है जया से अब्यक्टिव और पूसे अब्जेक्टिव और आ कि मना तो इतना में का उब्जेक्टिव कौन से होते हैं सर्वाइवर ग्रोथ और प्रॉफिट अब बिजनेस को यह तीन आप चीज की जरूरत होती है अगर हम बिजनेस में ठीके रहना है और लंबा खेलना है लंबी वारी खेल नहीं है तो हमें कम से कम जिस कॉस्ट में हम समान बन अब बात करते हैं सोचल अब्जेक्टिव की पहला सोचल अब्जेक्टिव बताता है कि सप्लाइं गुड कॉल्टी और हम जितने भी प्रोड़क्ट की सप्लाइं करेंगे वह भी बहुत अच्छे क्वाल्टिक होने चाहिए और सारे ही रेजिनेबल प्राइज में होने चा चाहते हैं और एक अच्छे बिजनेश में बनना चाहते हैं तीसरा है अवाइड पॉल्यूशन जैसे कि इतने सारे बिजनेश में हमें बहुत सादा मशीनरी की रिपार्मेंट भी होती है बट हम मशीनरी इको फ्रेंडली लाए तो कैसा होगा वह भी एक सोचल करना चाहिए और फिर हमारे भी बिजनस में को एंपलोय काम आएगा बात करते हैं सोचल सर्विस की जैसे डोनीशन करना चैरेटी में तान देना अब जेक्टिव भी खताब अब बात करते हैं किसकी इंडस्ट्री की बात करनें इंडस्ट्री तीन प्रगार की होती है फ्रा में कोनशंशं इंडस्ट्री जैसे deeply mining करना और ulpore off करेंज आ बदे केंद्स्ट्री में कौनशं इंडस्ट्री जैसे की हमारे डेरी फार्म स्पोलट्री अब जो इकंटरी ज्यांकि तो मैं है मैनुट्री पर्छ्विस टाइप में ऑव दो टाइप है इस région इंडेस्री मतलब हम भीग बना रहे है यहीं प्रोसेक्ट्र्म के भी टाइप है जैसी कि प्रोसेशिंग इन्डस्ट्री सिंधाटिंग इन्डस्ट्री एंडस्ट्री ऑर जो को दिये उसने जैम मतलब को तिया उसने अब बावेलबल है उसको हमने शेंबल करकर का स्विनिश्ड़ बनाया कि आह Sixt हम अ गैंगोर है और यहां करने बनाया चया लिदन्धि-टैर्थ्ट्ट्री जानि यहां मैं में इस सब बनाई पयत new निकाले दूस्ट्री बन को और कि बाड़ना lotta when you go to me इसको वििन्स करने काःने का nets industry अब बात करते हैं बिजनेस सब्लाइम्ट और क्रोफेशन के भी इज़िछ में इसकी इस किमेंट कैंट्र क्या है मतलब यह चालू किसे होते हैं बिजनस को चानु गरना लेक्र ले त कर दें। फिर प्रोफेशन को चालू करने में उसकी qualification complete होने के बाद ही वो चालू कर सकता है और sorry employment चालू करने के लिए उसे एक firm में जाना पड़ेगा उसे कोई company में जाना पड़ेगा तेन आप रिस्क किसमें कितना होता है business में risk risk factor बहुत जाता होता है और profession में risk factor थोड़ा काम होता है अब इन्हें reward के तौर में क्या मिल रहा है business को profit मिल रहा है प्रोफेशन को प्रोफेशनल्स को fees मिल रही है और employment को salary मिल रही है अब क्या बचा है रहा है इनका motive क्या है तो business का मोटिव है कि बहुत जाना profit का माना है आपकांची reputation चाहिए goodwill चाहिए society में और professions का motive है कि हम एक service provide करना है उसे doctor की teacher की और जो अपने employment है उसकी उसका क्या होगा वो अरे यार क्या करता है वो हां company में जाके उसका मोटो है रहता है कि मैं promote हूँ बार बार और मैं company का अच्छे से ख्यार हो business employment और क्या प्रोफेशन भी खताब बन गया अब एक चीज़ बची यार हम दो चीज़ बची तरशेरी इंडस्री में क्या आता है एक यह खेंद गया हमें को चीज़ आती हैं हमारे इंडस्ट्री हमारे बिजनस में इंडरेक्ली अफेक्ट्र मुट्छ बंगा उसली दूर ले के जाना है तो घ्रांस्पोर्ट से जाएंगा हमें कोई लेटर मंगाना तो हमें को with communication service जाएगा और हमें कुछ बात करने है वार है कुछ knowledge देना है तो advertisement product make insurance कराना है insurance product बढ़ ही नहीं रहा है पैसा नहीं है तो bank loan देगा और product बढने के बाद safe रहेगा warehouse में एक आखरी topic वह चाह है re-industrialization 6 MarkS 6 MarkS अब यह क्या है जरह डीटेल में समझते हैं बहुत जोड़दार टोपिक है तो 1952 मतलब जश्ट आजादी के बाद जब भी हमारे जो प्रजान प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर रहे होंगे तो उन्होंने 5-year plan बनाया वो किस चीज के लिए अच्छी बिल्ड नहीं होगा फिर क्या हुगा फिर इन्होंने सोचा कि हम 1991 में लिप्रिलाइजेशन कोल देते हैं मतलब बाहर के देश भी आके हमारी कंट्री में वैपार गर सकता है फिर जब इन्होंने लिप्रिलाइजेशन खोला बनाया इंडिया बन गया फास्टेश भराइख एकोनोमी इंडिया के लिए उसके बात क्या हुआ जब बहुत जादा बाहर की कमपनी जाने लगी इंडिया मैं तो हमारे मोधी जी को सुझा 2014 में 25 सितंबर के दिन मोदी जी ने मेक इंडिया स्कीम का एलान किया किस लिए बहुत सारे जॉब क्रियेशन हो और जो लोग बहुत जादा स्किल्फुल है उनका स्किल एन्हेंस्मेंट हो बहुत साले लोगों को एंप्लॉइमेंट मिले ये सा भी सांऔर साथिक्षशरा है अब बाट करते हैं जी स्मॉल बिजनेस एंड एंटरप्राइस के लाए मैं इसलिए इसके बाद करते हैं चरहना एंटरप्राइस को पार ढ़ast रिके आपि जो है शर्प को निकल करते हैं उसे बहुती हैं अब ये स्मय निडर्यन क्रम को निए हो यह भी six mark करना सकता है growing of economy जितनी ज्यादा उन्डप्रोडक्त होगा इंडिया में उतने ज्यादा बहुत सारे प्रोड़क्त होगे जिससे GDP भी इंग्रीज होगी और हमारे इंडिया मतलब हमारी कांट्री के प्रोफिट्स भी उतना ही ज्यादा इंग्रीज होगे हमारे पास foreign exchange जाएगा foreign exchange जाएगा अलगी बात है अगर हम international trade करते हैं तो employment सब्सक्राइब सब्सक्राइब होगा और इसके बात अब जो हम entrepreneur बनने की हमारी process क्या है पहले तो हमें करना self-identification क्या हम job के लिए हैं क्या हम business के लिए हम ने यह कर लिया उसके और हमने opportunity में किस एरिया में हम वर्क करने फिर हमें क्या करनी है उस idea को evaluate करना है बिल्कुल जोरता plan बना लेना है कागज में लिखे फिर उसकी planning करनी है बहुत अच्छे से फिर उसके बाद क्या करना है यार raise up capital capital को उठाना है कहां से उठाओगे वह भी इसी chapter में बात करते हैं उसके करने के बाद है growing करना उसके भी कठे अब ग्रों करने के बाद हम उसको harvest कर देते हैं मतलब इतना successful startup को हमने किसी दूसरे के हातों बेर दिया जिससे हमें बहुत मोटी रखम बिल अब बात करते हैं कि हमारे startup की क्राइडेरिया होना चाहिए स्टार्ट पांच साल पहले कुला चाहिए well you are 24 ग्राओड से जाथा नहीं होना चाहिए और वो किसी भी कंपनी से स्प्रेट नहीं होना चाहिए मदा निकला हुआ हूँ अब इंडिया स्कीम घृम के मोधी जी की देन है और मेकल इंडिया की मोधी जी की देन और startup इंडिया स्कीम भी मोधी जी जी देन है यह पंद्र अगस्त को हुई थी वो परचे सेंबर को हुई थी अब स्टार्टप लिए हाप कैपिटल कहां से उठाइगी पहला सेल्फ वंडिंग मलब बूट स्ट्रेप स्टार्टप हमारी खुद की सेविंग से हमारी खुद की से फैमिली से जो हम अपनी जेब से तरसे लगा तरीका है और फिर आजाता है क्राउड फंदिंग यह मुखत जबरदस तरीका है क्या होता है हम एक वेबसाइट होती है एक एक अप होता है उसमें अपना स्ट प्लैन लिगते हम क्या करना डाले कौंशा प्रॉड़क्ट बनाएंगे क्या सर्विस देगी जिसको भी उसमें इ इंटरेट आया है फिर आजाता है वेंचर कैपितल वेंचर कैपिटल और एक साथ सब्सें तो बहुत मुंदॉष एक पर्टिकुलर इडिविज्वल जो अपनी जैब से प्राइसावार बोट वेंचर कैपिटल पूरी एक कंपनी है या फिर एक कह सकते है पुरी फर्म है जो हमें पैसे दे रहे हैं कि आप लीजिये लगाई उसके बाद में प्रॉफिट मिलेगा वह हमको छोड़ जाएगा ठीक फिर बैंक बैंक तो हैं ही बैंक से लोन मिलते हैं अब क्या आता है मोधी जी ना थोड़ा और इसी कर दिया है जी मोधी जी ने क्या किया है मोधी जी ने गंडिया स्टार्टो फंडрий पार्विंप और महाराष्त है कि अुछ नेश्ञयाशनल फण से हैं जिसमें एक बहुत बहुत पॉपुलर संडमthinking फिरusta मुद्र्स बहुत जोरदार फंड है इसके बारे में डीटेल वीडियो बनाते हैं उसके बाद बात करते हैं अब हम स्मॉल बिजनेस की बात करते हैं स्मॉल बिजनेस वह होते हैं जिसमें हम अभी तो 25 पहले 25 लग की लिए खोड़ी और प्रण है और हम 50 वर्कर तब यूज करेंगे जब हम बहुत सारी एक्विप्मेंट का यूज कर रहे हैं और हम 100 वर्कर तब यूज करेंगे जब हम एक्विप्मेंट का यूज नहीं कर रह हमारी आउटपुट जनरेशन की, आउटपुट जनरेशन मतलब 45%, 40% सब ज़्यदा जो एक्सपोर्ट होता है, वो small business करते हैं, जो small business को भी शष्शत नमन हमारा, sorry, आदा, और फिर ये regional balance fund भी करते हैं, जिस मालो, अब जो small business ओल भूद भारी technology की ज़रूरत है नहीं, तो वो कहां अपनी factory लगाएंगे, अपनी rural area में, जिससे rural area और urban area balance में चलेंगे, ठीक है, अब जो small business हो, उनका role क्या है, rural area, उन्होंने artistic और creative sense को भी बहुत ज़्यादा preference किया है, जब से इंडियानेट के जमाना आया है, तब से आर्ट्स बहुत ज़्यादा popular हो रहा है, mobilization of local resources, उस गाउ में जिस जगह पे small business आ जाता है, वहां की economic condition improve हो जाती है, employment generation हो जाता है, ये सब देन है हमारे small business की, अब IPR क्या है यार, topic बदल दिया, intellectual property right, copyright trademark और patent, copyright मतलब हम कोई art वाली चीज़ कर रहे हैं, गाना का रहे हैं, वीडियो बना आ रहे हैं, उसको किसी ने copy कर लिया हम उसको गोल देंगी जो हम उसके चार्ज दानेगी copyright, अब हमने कोई process ढूली कोई method ढूल लिया, तो हमने उसको जो करवा दिया, हम उसको पेटेंट करवा लिया, हम उसको पेटेंट करवा लिया, हना methods पेटेंट लगेगा, artistic चीज़ों पे copyright लगेगा, अब बात करते हैं, company के symbol, company को क्या रिप्रेजेंट करता है, company को रिप्रेजेंट करता है trademark, trademark जैसे Nike का है, अब उसके बात करते हैं, government ने क्या क्या incentive दिये है small businesses को, government कहती है, अगर आपको बिजनेस में पानी का जादा uses होता है, हम आपको 50% off दे देगे, और पानी का बिल्कुल use नहीं होता है, तो free भी दे सकते हैं, free वाली scheme अर अगला अगी state में है, हम आपको land देदेंगे lease में, या फिर easy installment, हम आपको finance भी provide करेंगे, easy installment, हम आपको बहुत सारे raw material भी provide करेंगे, जो import करके लाया हो, जो आपके India में मिलता ही नहीं हो, है ना, यह सब facility है, जो हमारे government initiative में provide करती है, दो और facility में सारी initiative फूल गया, power का और GST का, पावर का अगर आपके factory में बहुत ज्यादा power लग रहा है, 50% off, अगर नहीं लग रहा है तो initial year में एक से दो year के लिए off, आप अची scheme है, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं, NSIC की और DIC की, अब NSIC यह बहुत पहले शुरुआत हुआ था प्रोग्राम, मतलब 1950s की में का बात है, क्यों हमारी small businesses को promote करने हैं, पाट यह national level हुआ था, तो इतना दना गाउजिले में पहुच नहीं पहाता था तो इतना दना गाउजिले में पहुच नहीं पहाता था, फिर तो अरे कमेंटो पॉइंट, नेशनल वह NSIC यह ज़रा फोफ जानते हैं, फीचर क्या है, यह हमें बहुत सारे इंपोर्टेट मशीनरी प्रवाइड करता है, हमारे लिए इसने software बार्क बनवा दिये, हमें इसने technology सिखा दी, हमें इसने बहुत सारा raw material लाके दिया, इतनी सारी हेल्प थी, उसके बाद आया DIC, DIC क्या करता है, district level में काम करता है, और जो गूरल एडिया का entrepreneur हो, जो small business वाला है, उसका attitude चेंज करता है, मतलब ना वाला attitude नहीं यार, वो business वाल attitude मतलब जो उसका सोचना है कि या नहीं हो पाएगा, वो उसको growth करनेगा मदद करता है, और बहुत साई schemes बताते हैं, आपके suitable business लिए, तो chapter 8, internal trade मतलब हमारे country की जो ग्रॉफी लिमिट के जो ग्रॉफीकल लिमिट के अंदर जो ट्रेड हो रहा है, उसे हम बोलते हैं, internal trade उसमें दो चीज आती है, wholesaler और retailer ठीक है, wholesaler और retailer आते हैं, तो इनका क्या करीनियार पढ़ते हैं, पढ़ी रेते हैं, तो जो wholesaler होता है, वो बर्क में सामान बेखते हैं, जो retailer होता है, वो एक एक पीस में डीलिंग करता है, जैसे हमारे घर के बगल में, जो किराने वाले भाहिया है, वो एक एक पीस के कुर्पुरे देते हैं, but wholesaler वाला है, पुरी पेड़ी वह खुट को दे देगा, ठीक है, आप ही जबते हैं, ठीक है, तो होलसेलर के बो जाते हैं, हम सर्विस क्या क्या प्रवाइड करता है, manufacturer को और retailer को, तो wholesaler की बाद अभी करने हैं, और manufacturer को क्या service प्रवाइड करता है, स्टोरेज की, कि भाई तू समान बस बना, बाकि स्टोरेज की फेसिलिडी में कर लोगा, फिर फेसिलिएटेड लार्ज प्रोलक्षन, अब मैनुफेक्चर ने समान बना लिया, बट उसको कितनी कॉंटेडी में चाहिए, और समान नहीं भी कर तो क्या हुआ, कि भाई तू बना, मैं खरीद लूब!! अब हो गोलता है कि तू जितनी इप कर झेला बाकि ये वहता है कि होल्सेलर का क्या, मैंवयल सर्विस को पर्वाईट करता है, और बहुः सारी सर्विस्स हैं जैसे रिस्स के ले लेता है, कि समान नहीं पीका, तो टेंशन मन दे, तो समान बना, मैं धेल लोगा, और फिर रीटेलर को क्या सर्विस देता है, ने एक वान यहाल भूल को मुझा बदसते हैं, एक्सपर्ट एडवाइस देता है, तो जो भी मार्केट में चल रहा है कि भाई अभी फैशन में ना वो छपरी वाले जूते चल अभी ना वो हूडी चल दी बीट में कुछ छोटा भी में चोटकी बना तो चल जाएगा, तो वैसे रवाइस देता है, तो वो पना रहा है, ठीक है, अब सरविस देखते हैं, खूलसेलर की, मैं रीटेलर को क्या प्या देता है, वो क्रेडिट ग्रांड अफ क्रेडिट दे हेलप कर देता है, क्या मईत कर देता है नोता है जी आपें भेताच अर्फ कर देता है, चाहित क्या कूं क्या देता है कस्तमर को वाइड रेंज देता है, कि बेक्ति कि हमोटक्ट's है, हमें कौन साट उप प हाडिका पसंदा रहा है, अपड़ लो है डनसोलडर लो नेtober है, और क्या देता है क्वाल्टी प्रोड़क्ट देता है बहुत सारे उसके पास प्रोड़क्ट होंगे जिए 한 दुर 10 जोपाइ वाली चॉक्ले अच्छी नहीं लागइ तो एकना पर्सनल सेलिक करते हैं तेखो भाई आपने बाल क्तों के बाल तहिस्कों पर sini ध्यूतें ये गाम होना है הנet already अब टॉस्कों मार्केट कहबी अपना लगी miracle ये लिदेयलर लहाखी नदी के तब तो होसेलर मेनुफेट्चर को देगानन तो यह बताता हैvens के बारे प्लिक अशनार काślę कर्ण जो किसे सब देता है मतलब कि जिनके पास शौप ही नहीं होते हैं जिसे जो सब्दी वाला होता है जगा जगा घूलता है वह इतिनेरेंट है और जो हमारे रोड साइड में कपड़े की दुकान है वह इतिनेरेंट में जाते हैं अब इसमें आजाते हैं होकर्स और पेडलर्स जो घूमते रहते हैं सर में लेकर जैसे वह देल मुरी वाला आता है उसके बाद चीफ जैक्स तो सस्ते में समान बेच देते हैं जाओ कोई जीन्स हजार रोपे में आएगा रस्ते से जीन्स लेलो तो उसमाँ पढ़ जाएगा खिएगा यह स्टीर चाय के ढगा लिया उसके बाद अब इसके में जाद है डिपार्टमेंटल स्टोर और चेशन अब स्टोर जह is很好 वलो बाटा का showroom में में, नाइकी का showroom में, हैंना, तो उसका अपीरेंस सेम रहेगा, मgendव धिक्षने में तो सेम रहेगा, collection भी वही रहेगा, क्वाल्टी भी रहेगी जूतो मैं चाहे आप मंबाइ में रहो चाहे दिलि जीट को शेम कर फैना है तेज दिटा डिपार्टमेंटाल स्टोर कर नं की चगए दर सेंअ जाकीर सब्पून शबार्ण सेंगे तुमको साभून साभूं में करता है किस्टमा को प्रफरेंस करता है वो और दूसरी दोगार से कम रेट मिलेता है क्योंकि वो सिधा डायर्ट मैनुफेक्ट्टर से डील करता है ना यही होता है डेपार्टमेंटल अंपेस्टोर का फीचर की फीचर और जीच्ट और पच्चे चैप्टर 9 दी गतम इंटरनल टेंटल एक दो बच्चे और यही है इसमें सिर्फ इंपोर्टेंट करेंगे अगर इसको खाली अगर पाढ़ने लगे इसी चैप्टर को पाढ़ने में 40 मिंट की वीडियो बाच जाए तो अब बात करते हैं की फिचर और जीच इसती मतलग बहुत सारे टेक्स लगते थे बट अब एक ही डेक्स दोषार सथा में आया है यह घ्ट गूड सविश्ट अब बुर सर्विस्टरेटक्स की बहुत सारे स्लेप्ट हैं चार स्लेपष है कैसे कैसे किसी चीज में 5% टेक्स लगे गा किसी और फिर GST कितने परकार के होता है? I GST, C GST, S GST. S GST मतब State GST, C GST Central GST, यहना इसके डील हम खरीद रहे हैं समाल या बेज फिर भी GST लगता ही है, की फीचर ओफ GST भी खाता हुए, मजा आ रहा हो है, लाइप कर देना, नाई-नाई जो भी सब्सक्राइबर, नाई-नाई व्य सब्सक्राइब करके जाता है, इमर्जिंग मोड्स ओफ दा बिजिनेस 5 चेप्टर है, बहुत छोटा सा, आने वाला है, कम से कम, आज से 10 नंबर का, जितने में यह आने वाला है, इमर्जिंग मोड्स ओफ दा बिजिनेस, पहले जानते स्कोप ऑफ E-Business, एक नट रोग, E- बिजनेस बहुत बड़ा पेड़ है, उसके नीचे पना पर है एक बहुता, E-commerce, E-commerce मतलब, Buying and Selling of goods, पस ख़ताम E-commerce, Full Shop, E-Business मतलब, Buying, Selling, Marketing, Servicing, Aftershare, Servicing, सब, अब बात करते स्कोप of E-Business, Business to Business मतलब, B2B, Business से ही Business को जा रहा है, अब टाटा जी ने गारी बनवाई है, पाटा जी की पंच आ रही है, वोने टायर की जरुवतरों ने आपको लोगे आउससना फोल लगाया, मैं को टायर चाहिए, बिजनस से बिजनस के बीच में ही ट्रेड हो गया, B2C, बिजनस से कंजूमर के बीच में जो ट्रेड हो रहा है, इसे B2C बोलते हैं, वो त्यार न है, वो जीच खरीबली, C2C हो गई, Olex से बहुत अच्छा एक्जामपल है, फिर आता है, Intra B Firm, Intra B Firm मतलब की टाटा जी है, अब टाटा जी क्या चलातना है, यार, का यो, कौनसी यार, उनकी हाँ, फूड वाली कंपणी भी है, उनकी वेहिकल कंपणी है, अब फूड वा benefit of e-business, e-business के आने से हो रहे है, paper paper बंद हो गया, सीधा e-bill आ रहा है, paper phone में दिख जह रहा है, खतब बात, हम e-business के आने से globally reach कर पा रहे है, हम भारत में बैठे हैं, और अपरड़क्ट अमेरिका वाला भी देख सकता है, Amazon, Flipkart, Intra के जरिए, और हम क्या कर सकते है, क्या तो सारा सारा कुछ technology में है ना, हां, तो हमारा rating review वो सब बाहरा देख साथ, तो convince हो जाएगा, और इसकी operating cost भी सस्ती आते हैं, हमें सिर्फ चाहिए, एक laptop, website से हिए, बस, पॉपना product होना ही चाहिए, तो dealing किस की करोगे, अब क्या बचा, traditional business or domestic business के बीच का, sorry, traditional business or e-business के अब जो traditional business एक उसकी operating cost माँचादा आती है या इस तो परसंनल डाच जनल डाच और vaur e-business पर पर्शानल डाच आता है और और वार्ड जो को फोहाना पर ही निल जाता है बिझेंस में हमारे कॉस्टमर काट्री ओर वरल्ड में को साथे ते जिए भाई चप्टर फइफ भी खता यह चप्टर फइप थे जब फिट थे जब फिट था आप चप्टर फिट फैप था जब चप्टर टू बचा पाइशीब की बात करते हैं बहुत सारे लोग आप एक कंपनी बानाते हैं और क्टिनुटी होती है एक पारटनर की तभियत खराब वही है दो तो दूसरा पार्टनर भी कि अगे सम्हार लेगा है इसमें और क्या होता है और फंड होते हैं इतने सारे पार्टनर्स है तो सम्हें थोड़ा-थोड़ा कांट्रिब्ट करके बहुत बड़ा पंड तैयार कर लिया है तो फॉर्म होता है रजिस्ट्रेशन की इसमें जलुवत नहीं पड़ती है अप्डी मेर भ्यानते हैं अलिमिडिल नाइडिटी होती है सारे पार्टनर्स की और लेक अफ़ांटिनिटी अप्ट में तो इसमें आप दूनिया बड़ी जालिम है लेक अपर्टिनिती में क्या होता है किसी भी एक पार्टनर को हार्ट अटेक बर गया या तबियत खराव है तो क्योंकि यह तो रस चांहे तो नहीं है तो पाप्लेक इंटरेश्ट करेंगी पार्टनर्सीब के मैने इत्ट घल्ट मैरेट न कान सम diferend जिन आरहे को ऊपार्टनर उर सिंक टरंसुर से यह जिसके दिए घंम शिर्टर का जो ऑपसा हमीह ओज रहा है पइसा लगा रहा है पैसा लगा रहा है प्रॉफेट ले रहा है वो रिस्क भी ले रहा है परचिसीपेट नहीं कर रहा है जी बहुत जोडार तर आजाता है लाइबर्टी अनलेमिटेड होती है समाज हागा मज़ा आगा अब पार्टरशिफ केफिने तो थे कि अधेर की पार्टिकुलर यह पांटिकुलर पार्टिकुलार क्या होती है कि हमारा कोई बिल्डिक बन रहा है हम ले बिल्डिग बनाने का ठेका लिंगा हम सब साथ में हमारा कोई बनानिक ऑठीका एश well संच टाइ सुक्ति अब प्ल्डिकुलरा विजबिड़ ले ऑफल में मालों किसी को कुछ समज नहीं आ रहा है कीबी प्लिकुत ने सकती हुए प्रिविएस वीडियो देख सकते हैं आप वीडियो के प्लेलेश्ट में मिल जाएगी और अब बात करते हैं कंपनी के इसमें थोड़ा उपर उपर से देख लेते हैं MOA, AOA और प्रोस्पेक्टस MOA मतलब Memorandum of Association AOA मतलब Article of Association और प्रोस्पेक्टस मतलब प्रोस्पेक्टस मतलब क्या बहुत नंबा खिच जाएगा या लेक्टर है और क्या बचाहां चॉइस ऑफ बिजनस चॉइस ऑफ फॉर्म बिजनस हम जब बिजनस को फॉर्म करते हैं तो बहुत हरी चॉइस देनी परती है हमारी लाइबरेटी कितनी होने वाली है हमारे बिजनस का नेचर कैसा होने वाला है है ना हमारे बिजनस की लोकेशन कहां होने वाली है हमारे बिजनस का नाम बीची को डिस्रिस्पेक्ट पर नहीं कर रहा है हमारे बिजनस की लाइबरेटी किस तरीके गी होने वाली है अनल सब्सक्राइब करना चैनल को सब्सक्राइब करना इसके बिना जाना मत चले जाओ ठीक है यार मज़ा है तो लाइक करना नहीं बार बोलें चलो भाई-बाई मिनते आगली वीडियो में